हेलो फ्रेंड एक बार फिर से राम राम सार आने तो मैं रस्मी मलिक यूपी सामली से आप लोग पर फिर से बहुत बहुत स्वाकत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल पर ही लोग में तो आज मैं बहुत मेहाल से काफी दिनों के बाद वीडियो बना रही हूँ तो कुछ टैम तक तवियत खराब चलती रही थी तवियत खराब तो अब भी है लेकिन कुल मिला के ऐसा है कि वीडियो गुना सकते हैं अब थोड़ी आवाज निकल रही है गले से भी और फीगर भी ठीक है और आज बच्चे भी नेकाल से दस दिन के पादे स्कूल गए हैं सब कि तवित खराब चलती घर में सब ठीक सब को मुसम चैन्ज के विचे सखासी जुखाम बुखार हो रहता लेकिन अब फाइनली सब लोग ठीक हैं थोड़े थोड़े ऐसे हो गया है कि अपने काम पे लग जाए तो थेंक्यू सो मच आप लोगों के सपोर्ट के लिए तो एक इस वीडियो जैसी एलिए है लेकिन आज इस वीडियो में आप को यह ज़ूरू को सॉपोर्ट करते हो औरि जोती को सपोर्ट नहीं ही कड़ते ओ ज्यूती पर्थान किया है इसलिए ज्युक्ति होड़े गई है यह दिन डश fan ज़ेई गार है बच्कों छोड़नने बच्छ अगर यह माल लेते हैं कि जोती सही हो जोती बिल्कुल सही है लेकिन उसने सही होते हुए भी ना वो गल्थ ही बोली जाएगी वो कितनी भी सही है उसने कितना परवीन है कितना भी गल्थ किया से साथ लेकिन अगर जोती सही होते हुए भी गल्थ साबित हो रही है और परवीन भाई गल्थ होते हुए भी सही साबित हो रही है क्यों इसका सिफ एक ही रीजन है जोती कोई गल्थ नहीं बोलता है जोती गल वो कितनी सही थीति थी है वो विल्कुल सहीति या है फुट्टे माइबात मैं सम्सभू तो वह अगर सही भी है ना तो भी उसको घल्थ ही बोला जाएगा. क्यों कि कोई मा अपने बच्चों के बिना 3 महीने से कैसे तो रह रही है, ऐसे कितनी पथर दिलेज़ों से बच्चे की एक मिनिट भी आथ मी आती है, एक बार भी उसको देखने का बन्नी करता, कई बार उसके बराबर से निकल गई कॉंसलिन के टाइब का लेकिन एक बार भी उसकी तरफ मूड़कर नहीं देखा तो ऐसे कितनी कठोर दिलमा है तो यहां गल्थ है बेसकों कितनी भी सही है बेसकों कितनी भी सच्चाई है लेकिन यहां आकर मैं उसको 0 mark सी दूंगी यहां आकर वो पूरी की पूरी गल्थ है और रही परवीन भाई कि बात ठीके परवीन भाई ने गल्ती की है drink भी किया ओगा सटा भी खेदा ओगा जोतिक प्ना कुछी भी किया जोग वो उंकी इसनल बात सहरे उनने पता है कि क्या सचह जूट है हम तो सिफ सुनते हैं और वो बतायरियन लेकिन असलियद तो जोति की परवीन को पता है कि कि कितना सचेन बातों में कितना जूट हैं लेकिन उस बंदे ने अपनी जिम्मेवारियों से भागा नही नहीं है की मेरे थोड़ना के लिए पैदा किया है बच्चे तो दोनों के है ना, दोनों को पाल लेग अधिकार है अकेला, बंदना दोनी पाल सकता ना कहने को तो वह भी कह सकते थे ना कियों पालूं बच्चे गों जो ती निपाल जी, वह भी छोड़ जा सकते थे लेकिन नहीं वह बच्चो के लिए आज भी बच्चो के साथ खड़े हैं और आने वाल टेम में यह कहते है कि मैं अपने बच्चो का ध्यान रखूँ और हमेशा उनके साथ खड़ रहोगो अगर वह घर पे रहे बच्चो को द्यान रखें तो आप लोगो प्रोब्लम है कि कुछ काम ने करता है निठला है घर बेठा रहता है अगर वह काम करने भार जाए तो आप लोगों के दिखकत है कि बच्चे को देखता नहीं है बच्चे को दालाजी समालते हैं और जब वह बाहर काम करने जाएगा या कहीं दो पैसे कहीं कमाएगा तो बच्चो को घर छोड़के जाएगा न या फिर बच्चो को भी साथ ले बच्चों दादाती ही समालेंगे बच्चों को ऐसा तहां नहीं पर विन भेरों साथ मिलेंगे जाएंगे तो किसी तरज दे इंसान को जी ले ले तो पर विने कितने भी गलते हैं कि नहां पाया कर वो फिल्कुल ठीक है कि अपने बच्चों के लिए वो खड़े हैं कि अपने बच्चों के लिए वो लड़ रहे है । अपने बच्चों के लिए दूसरी माने को जोति ही चाहते हैं। तो यहां पर आजाती है कि यकर जोति सही है हनतु तो सही होते हुए Officer भी वी होग्त थाइगा । अगर तर्वीन भाई कितने भी गल्थ है लेकिन वह यह आकर सही साभीत हो गये हैं वह हर मीडिय के हर司 किसा द्यूंत पारक क Cakeर के सामने आके को बोलतीcía नinka हमीर लोग बोलती इ상 दिभाद कि अगर इतनी सक्जी खाल रहे हैं जवाब दे रहे हैं कि opposition था रहे हैं तो इस बात पर भी गल्थ है कि वो इतना बोलता क्यों है इतने अंसर क्यों देता है आपने चलाता है जज है यह है वो है पता निक्या क्या तो किसी तरह से तो आदमी को जी ले ले तो करे तो मरे ना करे तो मरे बोले तो गल्थ ना बोले तो गल्थ तो हर चीज में घुमा फिरा के कही ना कही कुछ ना कुछ कमी निकालनी है बलकि ये कोशिस निकरते हैं, जो तीन मेनिस कंटिनू ये बोजारेगी जोती मत आना, तुम जोती मत आना, जोती मत आना अरे ये सोचो, जो आदमी बोल रहे हैं, अगर तुम्हारी वाइफ चली जाए, तुमने बच्चों को पाल रोंके कैसे रहेंगे बच्चे जोते हैं, अगर ये जोती की जग है, परवीन भाई ने की होती, जोती म कर दोने बच्चो को, तो जब क्या करते लोग, कोस कोस के जीनना हराई करते हैं बच्चों की जिम्दालियों से भाग गया, फल हो गया फल yaksa चकर चल ला wydaje मैंना, जब निसोचarna होगा, ये पता नही वैं क्या कर सुना देते हैं लेकि वो लेडिज है यह कुछ केहने बाला नहीं है किसी के बारे में ना सोचो यह तो दुनिया है इसको कहना कॉम है जो कहती है कहती है इसलिए दो ज़ये क 순ना है तो सुनो णे से लिसाज से निकाल दुध दुनिया है पता ने अगर दुनिया की साफ चलने लग जाए ना तो आदमी एक दिन भी मर जाएगा अपने भी कुछ जिम्मेदारिया होती है अपनी भी कुछ सेल्फ एक्स पैक्ट होती है वो बना के रखो तो बस मुझे इतने कहरा था की परवीन भाई सही होते हुए भी गल्थ साफित है सिफ किसलीए बच्चों को छोड़ कर जाने के रिये आप वो consistent ही और वह के सच साहिस हो गयह है क्योंकि वह आज भी बच्चों की जिम्मधारी दिभा रहे है है आज भी मा और बाप दोलों बंकर अपनी बच्चो के पड़िए बहुत गठी होता है को मा के बच्चो बपायल ला लेकिन ओफ फिर भी पड़िए अपनी जम्मेजारिय विसे भागे नहीं है तो इस वीड़ो करते हैं हही परेंड मिलते हैं आपको एक अच्छी जो नई वीडियो साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर वीडियो अच्छी लगी तो आप वीडियो को सेयर कर सकते हैं चैल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अब वीडियो थोड़ी सी पसंद आये तो वीडियो को सेयर भी कर सकते हैं तो फिर स करें